दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों super shams फैक्ट्री लैब में खुश आमदीद। दोस्तों आज है तजर्बे का दिन है। दो दिन रेस्ट किया था, सुस्त पड़ गए थे, तो आज हिम्मत पकड़ी है। तो आज बर्तन धोने का जो तजर्बा है, साबुन बर्तन धोने का बर्तन धोने का जो साबुन है उस पर तजर्बे चल रहे हैं। पहला तजर्बा बुरी तरह से नाकाम हुआ, टुकड़े टुकड़े हो गए, देख रहे हो, अशर नशर हो गया, टिक्की भी नहीं बन सकी। ठीक है, ये पहला तजर्बा था, उस पर काफ़ी हम बहस कर चुके हैं, एक दो अपलोड पे हम वीडियो कर चुके, डिस्कस किया क्यों हुआ क्यों नहीं हुआ। वजह यह है कि एक चीज़ आप नोट कर लें, जो हम साबुन बना रहे हैं ना, अब देखो ये ये चीज़ें सामने आ रही हैं। ये बाथ सोप हो, ये आपके सामने छोटी सी पट्टी पड़ी है, अभी भी हाथ धो के आया हूँ, ठीक है, अभी अभी हाथ धो के आया हूँ, गीला है, टूट ही ना रहा, ठीक है, कितना भी तोड़ो नहीं टूट रहा। इसमें कितना है, पच्चीस परसेंट कास्टिक लेई पड़ी हुई है। बाथ सोप हो और जनाब बर्तन धोने का साबुन हो, ये तो बात तय हो गई। कास, कास्टिक सोडा पचास परसेंट कास्टिक सोडा की पथरी, पचास परसेंट पानी, ये बन गया कास्टिक लेई। कास्टिक लेई पच्चीस परसेंट, सौ के जी की लाट है तो पच्चीस किलो मस्ट है डालना। जितने भी ट्रेनिंग सेंटर पंजाब में मैं घूमता हुआ आ रहा हूँ, वहाँ बता रहे हैं कास्टिक लेई आठ परसेंट नामुमकिन है, आदमी टकरा जाए मर जाए, साबुन नहीं बन सकेगा। ये देखो, मुझे वहाँ पहले ट्रेनिंग करने का शौक होता था, जब वो महसूस हुआ यार ये तो गलत रेसिपी जानबूझ के दे रहे हैं ताकि हमारे ट्रेनिंग सेंटरों के बाहर धिक्के खाए, जलील हों, ख्वार हों, हर दो महीने के बाद दस पंद्रह हज़ार खर्च करके हमारे पास आ जाए, पाँच हज़ार फी भी हमें दे दे, वो कचरा जो मशीनें हैं वो ख़रीदे, तो जनाब कुछ ना कुछ रास्ता बताएंगे। हर जगह ये आठ परसेंट जो कास्टिक ले बता रहे हैं साबुन में गलत है, गलत है, गलत है। ये क्लियर हो गया एक चीज़। सुबह ये जनाब अली सिट्रिक एसिड, ठीक है दोस्तों, सिट्रिक एसिड पानी में काफ़ी देर से गलते, आधा घंटा हुआ, बड़ी मुश्किल से वो गली है, ठीक है।
सिट्रिक ये है दोस्तों अड़सठ परसेंट तेरह सौ साठ ग्राम टेलकम पाउडर। टेलकम पाउडर अपने पास बहुत पड़ा हुआ है, ठीक है ना। बच्चों को मंगवा के दिया था यार, उनको बच्चों को शौक नहीं है ना, जाहिर है जाहिर शौक नहीं तो हम शौक पूरा करते हैं। तो जनाब आली ये है तेरह सौ साठ ग्राम टेलकम पाउडर, सिट्रिक एसिड एक सौ चालीस ग्राम और कास्टिक जो लेई है ये पाँच सौ ग्राम, ठीक है। ये सारी चीज़ आपके सामने, सारी सिट्रिक एसिड ये है। इतना मतलब घंटा था, आधा घंटे के बाद गला। फिर मैंने सोचा यार कुछ कास्टली इसमें डालूं, तो वो इसमें डाली थी तो ना आग की तरह बुलबुले उठ रहे थे, धुआं उठ रहा था, इतना रिएक्शन खतरनाक था। तो इसको ठंडा किया, ठीक है। ये ये इस तरह के इसलिए कर रहा हूँ कि जो अगर डायरेक्ट कास्टिक ले इसमें डालता हूँ तो बिल्कुल गंठा बन जाता है। ये पानी है, सारी मैं गलत बता रहा था, ये पानी, कास्टिक लई, जनाब अली टेलकम पाउडर, सिट्रिक एसिड। हम बनाने जा रहे हैं डिश बार की पेस्ट, डिश वाश की पेस्ट बनाने जाए, ठीक है। तो जो थंबनेल पे ना बाउल बना हुआ है, उस बाउल में यहाँ मशीन की ज़रूरत नहीं पड़ रही, सिर्फ मिक्सर की ज़रूरत पड़ेगी, हैवी मिक्सर। आइए हम सबसे पहले क्या करते हैं, ये जो कास्टिक लेई है आधी पहले डाली थी, आधी ये डालते हैं सिट्रिक एसिड में। अब ये ठंडा हो गया है, रिएक्शन नहीं करेगा, ठीक है दोस्तों। ये तो यहाँ तक पहुँचा। अब क्या करना है, अभी मुझे ब्रेक इसलिए लगाना है कि यहाँ सिट्रिक एसिड आपस में मिक्स किया था तो मिक्स नहीं हो रहा था, ठीक है। तो इसको देखते हैं। तो जनाब अली अब इसमें ये पूरा पानी इसमें डाल देंगे। ये देखिए ये चला गया, ठीक। अब इसको गोंदेंगे। क्या चला गया, सिट्रिक एसिड 140 ग्राम, 500 ग्राम कास्टिक लेई चला गया टेलकम पाउडर में। टेलकम पाउडर कितना है, 1360 ग्राम। पहले डायरेक्ट ये लेई डाली थी अगले फार्मूले में तो घंटा भरा था, अब घंटा नहीं बनेगा, नहीं बना, बिल्कुल नहीं बना, क्योंकि सिट्रिक एसिड और कास्टिक लेई मिला के उसकी ना जो शदीद तेज़ाबियत थी उसको वो ख़त्म करके फिर इसमें डाला है हमने ये टेलकम पाउडर में हम बनाने जा रहे हैं बर्तन धोने का साबुन पेस्ट। तो ये हम मिक्स कर रहे हैं, इंशाल्लाह बेहतर रिजल्ट निकलेगा। फ़र्क सामने आ गया। साबुन की सनत में कास्टिक लई 25 परसेंट कम अज़ कम डालना मस्ट है। जो ये ट्रेनिंग सेंटर में आठ परसेंट बता रहे हैं, गलत बता रहे हैं, गलत बता रहे हैं, गलत बता रहे हैं। जानबूझ के कि ये गरीब तबाह हो जाए, हमारे बाहर धिक्के खाए, हमसे मशीनें ले, हमसे जनाब ईरानी तेल ले और ख्वार हो और ख़राब हो और जलील हो, और जो इसके हाथ में पाँच लाख है ना, टोर बना के घूम रहा है, वो जलील हो, वो नंगा होके यहाँ हमारे ट्रेनिंग सेंटर से निकले और ये खा खा के सूझ जाएं। अल्लाह रहम करे, इंडिया और Pakistan में इतनी नेचर गंदी ज़हनियत में आ गया है। दूसरों का खून चूसने में, दूसरों का खून नोच और गोश्त नोचने में भी ना, खाने में भी देर नहीं करते। दोस्तों अभी ये पानी जो है ना, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। आटा गूंदने की मुझे बहुत बड़ी तर, वो है तजर्बा है दोस्तों। हॉस्टल में रहते थे, कभी कभी ना ये काम करना पड़ता था स्टूडेंट के ज़माने, ठीक है। थोड़ा थोड़ा डालना पड़ता है, ज़्यादा डालोगे तो फिर मसला आ जाएगा। तो जनाब अली इस बिल्कुल बिल्कुल आ, ना मुलायम करके बेहतरीन ना डिश पे का बार का पेस्ट बना के फिर मैं आपको फाइनल टच दिखाता हूँ। तब तक मुझे ये थोड़ा सेट करने दो, तो फिर गपशप भी करते हैं। और आज इंशाल्लाह ये बेहतरीन बनेगा, ठीक है जी। जनाब अली ये आपका माशाल्लाह बर्तन धोने का पेस्ट तैयार हो गया, ठीक है दोस्तों। बड़ा मुश्किल काम है, मगर क्योंकि हमने लैब खोली है, मैं अपने नहीं खोली है, आप दोस्तों के लिए, आपके बच्चों के लिए ये हमारी लैब है। हम सीखते हैं, सिखाते हैं, ठीक है। कोई लालच नहीं, ना आपकी मेरे में, ना मेरी आप में, ना मुझे कोई मशीन बेचनी है। washing powder सिंपल तीन चार ज़िलों में मैं बेच रहा हूँ, कोशिश है अच्छी चीज़ बनाएं, स्ट्रगल करें, मेहनत करें, मजदूरी करें। अगर किसी से गुलामी का क्या तोक गले में नहीं डालना है तो अपना रास्ता खुद अपनाए। आपकी स्टेज आपका इंतज़ार कर रही है। आप जैसा इस दुनिया में अल्लाह मियाँ ने दूसरा कोई पैदा नहीं किया है। रब से मांगो, वही देने वाली ज़ात है। ये आपकी लेबॉर्ट्री है, ये मेरी लेबॉर्ट्री है, super shams, ये फैक्ट्री लैब हम सब की है। हम यहाँ सीखते हैं, एक एक चीज़ टूटती है फिर बनाते हैं। एक तजर्बा नाकाम होता है, दूसरा तजर्बा करते हैं, तीसरा तजर्बा करते हैं, चौथा तजर्बा करते हैं। आस्ते आस्ते हम अल्हम्दुलिल्लाह अपनी मंजिल तक पहुँच जाते हैं। यही मकसद है कि हम अपनी मंजिल तक पहुँचे। रास्ते में क्या तकलीफ़ें आए उसका जिक्र नहीं करें। अभी हाथ जल गए उसका हम जिक्र नहीं करें। ये सारी मट्टी मट्टी हो गई, ये अखराजात हो रहा है, उसकी परवाह नहीं है, क्योंकि हमें गोल सेट किया है। Super shams washing powder चालीस लाख इंशाल्लाह, अगर मेरे पास मज़ीद कहीं से आए चालीस लाख मज़ीद लगाऊंगा इस कारोबार पे, इस स्ट्रगल पे, इस मार्केटिंग पे, इस एडवर्टाइजमेंट पे। गोल सेट करो। पहला कदम हम पूरा कर चुके हैं, फैक्ट्री लग चुकी है। दूसरा प्रोडक्शन बेहतर बन चुकी है। तीसरा अपने मयार पे कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहा है, वो साबित कर चुके हैं। मार्केटिंग और सेल करना एक अलहदा चैप्टर है, अलहदा बाब है, अलहदा इदारा है। ये हम मार्केटिंग कर रहे हैं, सेल आस्ते आस्ते इंशाल्लाह बढ़ेगी। जल्दी मुझे नहीं है, जल्दी आपको नहीं है। आइए हम कैसे रखते हैं, हम इस बाउल में रखते हैं, ठीक है। यहाँ से उठा के यहाँ रखना है बस, ठीक है। एक दोस्तों इस इन कामों में ना मुझे पता नहीं था, बर्तन तोड़ देता हूँ, सारी चीज़ें तोड़ दे, मुझे पता नहीं पड़ता। बहरहाल एक यहाँ में यहाँ ये रखेंगे, छोटे छोटे इन बाउलों में रखते हैं ना, फिर इनसे चिपक जाता है, निकलना बड़ा मुश्किल है, इसलिए प्लास्टिक लगाइए, ठीक है ना, प्लास्टिक लगाइए और यहाँ इसमें रख देंगे तो इंशाल्लाह दो दिन में पता पड़ जाएगा। यहाँ से वहाँ शिफ्ट करना है। बेहतरीन डिश वाश का मैं समझता ये तीसरा तजर्बा, घबराने की कोई बात नहीं, हमारी अपनी लैब है ना, अपना खर्चा है ना, किसी की मोहताजी नहीं है, किसी बडेरे की, किसी एम पी ए, किसी एम एन ए की, किसी की नहीं। हम आज़ाद हैं, मेहनत कर रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं। उठो, आप भी उठो, शाबाश।
बेहतरीन डिश बार पेस्ट जो बाउल थंबनेल पे आपने देखा है उसमें डालने के लिए तैयार है। सिंपली सिर्फ हम चेंज करेंगे। ये अगर तजर्बा कामयाब गया तो सल्फिनिक एसिड के महंगे से महंगे जो केमिकल है उससे जान छूट जाएगी। सिट्रिक एसिड इतना महंगा नहीं है। जो ट्रेनिंग सेंटर में कहते हैं साबुन बनाने के लिए दस साबुन है किस्म, दस जितने भी साबुन, उसमें आठ ना परसेंट कास्टिक ले ही पड़ेगी। आप उठ के उसको चपाट जाके मारे, तेरी ऐसी की तैसी। पच्चीस परसेंट से कम कास्टिक ले साबुन में नहीं पड़ती। एक दो जूते मारोगे ना तो ये लूटना बंद कर देंगे, नहीं तो ये नोच के आप लोगों का ना गोश्त भी खा जाएंगे। मुझे दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।